तो हम लोगों ने बहुत सारे उम्मीदें लगाकर बैठे थे कि Epic Games का इस बार का जो मिस्ट्री गेम सेशन है उसमें कुछ ना कुछ तो महंगा गेमिंग टाइटल देखने को मिलेगा ही मिलेगा। हम लोगों ने सोचा था कि आर डी आर टू का ऑनलाइन दे दो, कम से कम gta 5 दे दो पुराने वाले की तरह, या फिर कुछ अच्छा वाला टाइटल तो दे दो। पर भाई साहब इस बार ना Epic Games वालों ने पूरा का पूरा धोखा दे दिया। मतलब इतने सारे गेमिंग टाइटल्स थे, महंगे गेमिंग टाइटल्स थे, कुछ अच्छा वाला भी थे वो दे देते, नहीं तो क्या दिया फ्रॉस्ट पंक। वाह। तो आप लोगों को क्या पता है नेक्स्ट जो गेमिंग टाइटल्स बाकी है मिस्ट्री गेम्स है उनमें से क्या आने वाला है? एक है पैकमैन, दूसरा है लूडो किंग। हाँ ऐसा ही कुछ आने वाला है। अब Epic Games ने इतना बड़ा धोखा दे दिया ना, मैं क्या बताऊं। हाँ मैं ये नहीं बता रहा हूँ कि एनबीए या फिर फ्रॉस्टपंक ये सारे गेम्स बेकार है, खराब है, नहीं ऐसा कुछ नहीं है, पर एक्सपेक्टेशन के ऊपर मजाक क्यों बना देते हो तुम लोग। पर इतने सैड न्यूज़ के साथ साथ हम लोग को एक अच्छा न्यूज़ भी मिल रहा है। क्या आप लोगों को पता है gta 5 का एक standalone version आने वाला है। अब standalone version क्या होता है? देखो दरअसल क्या होता है, हर कोई गेम में दो वर्जन्स होता है, एक ऑनलाइन मोड एक ऑफलाइन मोड। अब अगर दोनों को अलग किया जाए तो एक ऑनलाइन एक ऑफलाइन अलग-अलग होता है, इसे ही standalone version कहा जाता है। अब अगर आप लोगों ने आर डी आर टू मतलब रेड डेड रिडेम्पशन टू खेला है तो आप लोगों को पता ही होगा रेड डेड रिडेम्पशन टू का एक ऑनलाइन वर्जन था और उसे स्टैंड अलोन बनाकर अलग किया गया था। ठीक वैसे ही gta 5 का आने वाला है। अब ये आएगा ई थ्री पे अनाउंस होगा या फिर ई थ्री के पहले ये रिलीज भी हो जाएगा। अब जैसे कि आप लोगों को पता है आई जी एन हवा में बात नहीं करता और ये लीक्स भी आई जी एन की तरफ ही आ रहा है। सो आई जी एन इंडिया ने कहा है कि gta 5 का एक standalone version आने वाला है। अब अगर ऐसा होता है तो फिर बहुत बड़ा एक चांस है कि आप लोगों को मिस्ट्री गेम्स में जीटीए का ऑनलाइन वर्जन देखने को मिले। अब तुम लोग कहोगे कि जून 17 के आसपास ही पांचवा मिस्ट्री गेम्स रिवील हो जाएगा, तो gta 5 का अगर standalone version या फिर ऑनलाइन वर्जन स्टैंड अलोन आता है तो वो हमें कैसे फ्री में मिलेगा मिस्ट्री गेम्स में। तो अगर ध्यान से पिछले साल को नोटिस कर रहे हो तो देखना वहाँ पर वॉच डॉग्स 2 भी फ्री में आया था। जिस महीने में वॉच डॉग्स 2 फ्री आया था वो शायद था नवंबर या फिर दिसंबर के आसपास। तो नवंबर दिसंबर के आसपास जब वॉच डॉग्स 2 फ्री में आया था वो भी एक Epic Games का मिस्ट्री गेम टाइप ही सोच सकते हो, जहां पर एक अच्छा वाला टाइटल आपको 7 दिन के अंदर फ्री में दे रहा है। अब बहुत सारे लोगों को पता भी हो सकता है, नहीं भी हो सकता है। तो जीटीए का पर ऑनलाइन वर्जन आता है तो बहुत सारे लोग ऐसे ही होते हैं जो ऑनलाइन खेलने के लिए ही आता है। और अगर standalone version अक्टूबर के आसपास आ जाता है तो नवंबर के आसपास शायद आप लोगों को वो वाला देखने को मिल जाए, वो standalone version free में। अब अगर ई थ्री के पहले ही gta 5 का standalone version रिवील या फिर रिलीज हो जाता है तो बहुत मज़े की बात है। उसका प्राइस शायद आप लोगों को 400 या फिर 500 के अंदर ही देखने को मिल जाएगा, जो उसका एम आर पी हो सकता है। अब अगर पूरा का पूरा gta 5 आप लोगों को चाहिए तो मुझे नहीं लगता इस बार Epic Games में आप लोगों को मिलने वाला है। Epic Games ने तो ऐसे ही बहुत बड़ा धोखा दे दिया है। फिर भी हम लोग एक्सपेक्ट कर सकते हैं इस मिस्ट्री गेम 5 या फिर 4 में आप लोगों को अच्छा वाला कुछ टाइटल देखने को मिल जाए, क्योंकि तीनों जो तीनों गेम दिया गया था वो मतलब क्या ही बताऊँ मैं, पूरा का पूरा बेकार है हम लोगों के लिए। तो अब अगर Epic Game से कोई भी र्यूमर्स आता है तो इसके ऊपर विश्वास मत करना, क्योंकि वो र्यूमर्स है और र्यूमर्स 50% भी चांस नहीं होता है उसका पॉजिटिव होने का। तो ये बात का ध्यान रखना। और जो लोग gta 5 के गिव अवे में जीत गया है वो लोग प्लीज़ मुझे इंस्टाग्राम में एक डीएम करना और उसके बाद जो मैं करना है वो मैं बता दूंगा। फिलहाल तो आज के लिए वीडियो यहीं पर ख़त्म करते हैं। और अगर आप लोगों को gta 5 का standalone version के बारे में और थोड़ा बहुत इन्फॉर्मेशन चाहिए तो मुझे कमेंट सेक्शन में बताना, उसके बारे में मैं अच्छे से वीडियो बना दूंगा। मिलता है नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, अपना ख्याल रखिएगा। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।